जिस तरह राजनीतिक पार्टियों को Floor test देना पड़ता है, जिस तरह क्रिकेटरों को यो यो टेस्ट देना पड़ता है, उसी तरह अब कर्मचारियों को पेंशन के लिए भी Floor test देना पड़ेगा। जी हाँ, यह बात गलत नहीं है और यह Floor test जो है कर्मचारियों का नवंबर में ही है और इसका दिसंबर में परिणाम आएगा। दोस्तों, वर्तमान में मोदी सरकार, बीजेपी सरकार जो है कर्मचारियों को खुश करने के लिए यह प्लान बना रही है और ये मीडिया रिपोर्ट की माने तो प्लान लगभग बनकर तैयार हो चुका है, जिसमें मोदी सरकार जो है कर्मचारियों को Nps के बदले GPS देने की बात कर रही है। उसमें भी बहुत सारे शर्तें हैं। अगर मीडिया रिपोर्ट की माने तो मोदी सरकार जो है कर्मचारियों को लुभाने के लिए न्यू पेंशन स्कीम में सुधार कर रही है और एक बड़ा बदलाव हो सकता है। उसके अलावे यह मोदी सरकार का इंतज़ार है कि अभी हाल ही में पांच राज्यों में इलेक्शंस होने वाले हैं। अगर कर्मचारी मोदी सरकार के खिलाफ वोट करते हैं और मोदी सरकार की सीटें कम आती है तो समझ लीजिए कि यह कर्मचारियों का Floor test होगा। अगर इसमें बीजेपी गवर्नमेंट को कहीं कर्मचारियों से नुकसान होता दिखा और उसका परिणाम दिखा तो समझिए कि 2024 लोकसभा इलेक्शन से पहले पुरानी पेंशन की रास्ता साफ हो जाएगी। एक तरफ जो है विजय बंधु जी लगातार कह रहे हैं कि हमें Nps में कोई सुधार नहीं चाहिए, हमें वही पुरानी वाली पेंशन चाहिए। नमो पीएस के अध्यक्ष जो है आप सभी जानते हैं, विजय बंधु जी का कहना है कि सरकार के लॉलीपॉप से हम खुश नहीं हैं और झांसे में ना आना है, वोट फॉर Ops की बात कर रहे हैं। वहीं अगर आप देखें हाल ही में कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के माने तो कर्मचारियों के लिए जो 20 से 30 साल की सर्विस देते हैं उन्हें फिक्स 40% की पेंशन देने की बात हो रही है। दूसरी तरफ अगर 30 से ज़्यादा साल नौकरी करते हैं तो उन्हें 50% जो है पेंशन देने की बात कर रही है। लेकिन सोचने वाली बात तो यह है दोस्तों कि अगर कम उम्र में नौकरी लगी तब तो पेंशन ठीक ठाक आएंगे, लेकिन अगर ज़्यादा उम्र में कितना भी बड़ी नौकरी लगी तो फिर वही पेंशन, पेंशन वाली बात जिसमें 1 लाख सैलरी पाने वाले लोग मात्र 10,000 की अंदर ही पेंशन पा रहे हैं, जबकि पुरानी पेंशन स्कीम में पूरी सैलरी का 50% जो है पेंशन के रूप में मिलता था। लेकिन अभी भी जो GPS की बात हो रही है इसमें बहुत सारे खुलासे होने बाकी हैं कि आखिर जो व्यक्ति 10 साल नौकरी करेगा उसे कितना परसेंट पेंशन देगी सरकार। लेकिन कर्मचारी जो है पुरानी पेंशन की तरफ जो है डटे हुए हैं और Floor test देने के लिए भी तैयार हैं। तो कर्मचारियों, पांच राज्य राजस्थान, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, आप सभी जानते हैं, इन सब राज्यों में मध्य प्रदेश चुनाव होने वाले हैं। अगर सरकार जो है Ops वाली सरकार बनी तो समझिए कि 2024 लोकसभा इलेक्शन से पहले मजबूरी में नरेंद्र मोदी और बीजेपी गवर्नमेंट को पेंशन की घोषणा करनी पड़ सकती है। दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि लगातार जो है इस पर चर्चाएं हो रही है और फेसबुक पर टाइप किए जाने वाला सबसे जो है ज़्यादा टाइप की जाने वाला शब्द बन गया है हैशटैग Ops. इसका मतलब समझ सकते हैं। बहुत से लोग कहते हैं कि हैशटैग Ops फेसबुक से लिखने पर क्या होता है, कुछ नहीं होने वाला है, लेकिन आज जो है एक नंबर पर आ चुका है हैशटैग Ops. दोस्तों, इस वीडियो में भी आप लगातार हैशटैग Ops टाइप करें और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करें। धन्यवाद। मैं Chandan Kumar, The Public adda.